हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग Modern History के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Hartog Committee के बारे में पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं इसके बैकग्राउंड से। हुआ क्या कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 की वर्किंग को रिव्यू करने के लिए एक कमीशन को अपॉइंट किया गया जिसका नाम था साइमन कमीशन। साइमन कमीशन को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 को रिव्यू करना था और उसके बेस पर प्रपोज करना था कि भारत में कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स लाए जाएं। इसी के साथ साथ साइमन कमीशन को ये भी जिम्मेदारी दी गई कि वो इंडियन एजुकेशन में रिफॉर्म्स भी प्रपोज करे। ये सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि एक ही कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स और एजुकेशनल रिफॉर्म्स दोनों की जिम्मेदारी दे दी गई, बट एक्चुअली में बात यह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में ही एजुकेशन से रिलेटेड बहुत ही बड़े-बड़े चेंजेस हुए थे। तो ब्रिटिशर्स ने सोचा कि जब एक कमेटी बन रही है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 को रिव्यू करेगी तो क्यों ना साथ ही साथ वो एजुकेशन के स्टेटस को भी रिव्यू कर ले। तो यहाँ पर यह जानना इंपॉर्टेंट होगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 ने ऐसा क्या किया था एजुकेशन से रिलेटेड। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 ने बेसिकली प्रोविंसेस में डायरकी इंट्रोड्यूस कर दी थी और ऐसे में प्रोविंसेस के पास दो तरह के सब्जेक्ट्स होते थे, रिजर्व सब्जेक्ट और ट्रांसफ़र सब्जेक्ट। एजुकेशन को ट्रांसफ़र सब्जेक्ट लिस्ट में रखा गया था। इससे एजुकेशन में क्या प्रभाव पड़ा ये तो हम लोग एजुकेशन अंडर डायरकी वाली वीडियो में अच्छे से पढ़ चुके हैं। तो अब वापस से हम लोग उसी पॉइंट पे आते हैं कि साइमन कमीशन जो है उसके पास अब दो जिम्मेदारी हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स और एजुकेशनल रिफॉर्म्स। तो साइमन कमीशन ने डिसाइड किया कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स पर फोकस करेंगे और इसीलिए उन्होंने अपना थोड़ा काम डेलीगेट कर दिया और एक नई कमेटी बनाई जिसका नाम था Hartog Committee. इसके चेयरमैन थे फिलिप हार्टोग। इसका मतलब इंडियन एजुकेशन से रिलेटेड प्रपोजल देने की जिम्मेदारी अब इसी कमेटी को दी गई। चलिए देखते हैं कि Hartog Committee ने क्या-क्या रिकमेंड किया। Hartog Committee ने कहा कि देश में प्राइमरी एजुकेशन की हालत बहुत ही खस्ता है। अब इसका कारण क्या है? तो Hartog Committee ने इसके दो कारण बताए, वेस्टेज और स्टैग्नेशन। Hartog Committee के हिसाब से अगर बच्चे प्राइमरी एजुकेशन ख़त्म करने से पहले ही स्कूल छोड़ दें, यानी पढ़ाई बीच में छोड़ दें, तो उसे वेस्टेज कहा जाएगा। हार्टोग इसे वेस्टेज इसलिए मानते थे क्योंकि ब्रिटिश सरकार का मेन मकसद था देश के बच्चों को पढ़ा लिखा कर क्लर्क बनाना, और इसके लिए ब्रिटिश सरकार बहुत ज़्यादा पैसा और एफर्ट्स लगा रही थी। और अगर ऐसे में कुछ ही क्लास पास करने के बाद माँ-बाप जो है वो बच्चों को आगे पढ़ने ही ना दें, तो इसका मतलब उन बच्चों पर जो ब्रिटिश सरकार ने पैसा और एफर्ट्स लगाए वो तो वेस्ट हो गए। तो पहली दिक्कत तो हार्टोग के हिसाब से थी वेस्टेज, और दूसरी दिक्कत थी स्टैग्नेशन, यानी ऐसे बच्चे जो फेल हो होकर सेम क्लास में पढ़े जा रहे हैं। तो हार्टोग चाहते थे कि प्राइमरी एजुकेशन पर ज़्यादा एम्फेसिस दिया जाए। इसके लिए उन्होंने रिकमेंड किया कि स्कूल को बहुत तेज़ी से ना बढ़ाया जाए, पहले क्वालिटी पर ध्यान दें, प्राइमरी टीचर्स का स्टैंडर्ड इंप्रूव किया जाए, टीचर्स की ट्रेनिंग पर ध्यान दिया जाए। इस तरह क्वालिटी इंक्रीज़ होगी और एक बार क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इंक्रीज़ हुई तो वेस्टेज और स्टैग्नेशन दोनों इश्यूज़ को टैकल कर लिया जाएगा।
दूसरा, उन्होंने कहा कि आज की डेट में प्राइमरी एजुकेशन के बाद बच्चे जो हैं वो हाई स्कूल में जा रहे हैं, फिर इंटरमीडिएट स्टेज में और बाद में यूनिवर्सिटीज़ में। प्राइमरी एजुकेशन मतलब एट्थ क्लास तक। उन्होंने कहा कि क्यों ना ऐसा कर दें कि एट्थ क्लास के बाद जो बच्चे पढ़ाई में अच्छे हैं सिर्फ वही हाई स्कूल में जाएं, बाकी के जो एवरेज बच्चे हैं उनको वोकेशनल कोर्सेज में डाल देना चाहिए। इसी के साथ साथ इन्होंने यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी रिकमेंडेशन दी। इन्होंने कहा कि हर कोई जो बारहवीं पास कर लेता है उसको यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन नहीं मिलना चाहिए। इनफैक्ट स्टूडेंट की एबिलिटी और एप्टीट्यूड के बेस पर ये डिसाइड होना चाहिए कि उसको यूनिवर्सिटी में एडमिशन दिया भी जाना चाहिए कि नहीं। यानी इन्होंने रिकमेंड किया कि यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन रेस्ट्रिक्ट किए जाएँ। तो ये थी Hartog Committee की रिकमेंडेशन, जिन्हें मोस्टली इम्प्लीमेंट नहीं करा गया। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.